Hello friends, this is me Gargi and you are watching your favorite JBT Entertainment News channel. Taarak Mehta Ka Ooltah Chashma लोगों के बीच काफ़ी पॉपुलर है। क्या बच्चे क्या बुजुर्ग, सभी लोग साथ बैठकर इसको देखना पसंद करते हैं। लेकिन पिछले काफ़ी समय से इस शो से कई चेहरे बाहर जा चुके हैं, जिनमें सबसे सबके चहेते shailesh lodha भी हैं। पर मामला यहाँ शो छोड़ने का नहीं बल्कि पेमेंट ना मिलने का है। दरअसल shailesh lodha का कहना है कि उनको अब तक बैलेंस पेमेंट नहीं मिला है, जिसके बाद उन्होंने इस शो के मेकर asit modi और इसके प्रोडक्शन हाउस पर पैसे ना देने का आरोप लगाया। एक्टर का कहना है कि धीरे धीरे इस बात को एक साल हो जाएगा और अब यही वजह है कि शैलेश ने कोर्ट जाने का फैसला किया है, क्योंकि जुबानी जंग से अब तक कोई काम नहीं बना। अब शैलेश का कहना है कि अब वो पैसे को कानूनी तरीके से लेंगे, जिसके लिए शैलेश ने नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल के पास धारा 9 के तहत एक कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी रेजुलेशन शुरू किया है और asit modi के खिलाफ केस दर्ज किया है, जिसकी सुनवाई मई में होगी। फिलहाल माना यह जा रहा है कि शो छोड़ने के बाद से ही asit modi और शैलेश के बीच रिश्ते खराब हो चुके हैं। दोनों के बीच सोशल मीडिया पर अक्सर जुबानी जंग देखने को मिलती रहती थी। हालांकि इस बारे में शैलेश ने कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं दी है, लेकिन asit modi का इस पर रिएक्शन सामने आ ही चुका है। यहां asit modi ने पलटवार करते हुए कहा है कि शैलेश हमारे परिवार जैसे हैं। आगे शैलेश को लेकर असीत का ये भी कहना है कि ऑफिस आकर फॉर्मेलिटीज के पेपर साइन करें और कंपनी के रूल्स को फॉलो करते हुए अपने पैसे वापस ले लें। इसमें ये दोनों ही अलग अलग बात कर रहे हैं, लेकिन कौन सही बोल रहा है कौन झूठ बोल रहा है ये तो इन दोनों को ही पता है आखिर मांजरा क्या है। Well, that's it for now. For more updated entertainment news please log in our website www.thejbt.com.